हेलो फ्रेंड्स, यदि आपको एंडोमेट्रियोसिस है तो ये हमारी एंडोमेट्रियोसिस की सीरीज़ चल रही है, जिसमें ये हमारा तीसरा वीडियो है। दो वीडियो हमने पहले से अपलोड किए हुए हैं, तो यदि आपने वो नहीं देखे हैं तो ज़रूर देख लीजिए। पार्ट वन में हमने बताया कि एंडोमेट्रियोसिस क्या होता है, इसके क्या कारण है, क्या लक्षण हैं और इसके क्या क्या इलाज संभव है। दूसरा हमने बताया कि दूसरे वीडियो में कि एंडोमेट्रियोसिस के दर्द को कैसे हैंडल किया जाए और उसको कैसे आप मुक्ति पा सकती हैं। और तीसरे वीडियो में हम आपको बताना चाह रहे हैं कि यदि आपको एंडोमेट्रियोसिस है और आप बच्चा प्लान कर रही हैं यानी फर्टिलिटी के बारे में सोच रही हैं, तो क्या आपको प्रेगनेंसी हो पाएगी या आपको कोई स्पेशल ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा या एंडोमेट्रियोसिस के चलते प्रेगनेंसी हो नहीं सकती। तो ये सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको एंडोमेट्रियोसिस और उससे रिलेटेड फर्टिलिटी इफेक्ट्स के बारे में यानी कि प्रेगनेंसी होने या नहीं होने के बारे में बताने जा रही हूँ। तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि यदि आपको एंडोमेट्रियोसिस है तो सबसे पहले उसका इलाज ज़रूरी है। दूसरा, आपको ये डिसाइड करना ज़रूरी है कि आपको पेन ज़्यादा है या आपको प्रेगनेंसी की इच्छा ज़्यादा है। ये बहुत बड़ा सवाल है, इसको आप गौर से ध्यान से सुनिए कि हमारे पास जितने भी पेशेंट आते हैं उनकी जनरली दो ही शिकायतें होती हैं कि या तो उनको बहुत ज़्यादा पेन होता है और वो आपके हमें एक ही चीज़ कहती है कि मैडम हमें इस दर्द के मुक्ति चाहिए, हमें ना ज़िंदगी चाहिए ना बच्चा चाहिए, हमें सिर्फ इस दर्द से मुक्ति चाहिए। यानी कि वो इतनी ज़्यादा पेन में ग्रस्त होती है, इतने ज़्यादा पेन उनको होता है कि वो कुछ और सोच ही नहीं पाती हैं। लेकिन कुछ लेडीज़ को प्रेगनेंसी के बारे में बहुत ज़्यादा चाहत होती है, यानी कि वो चाहती हैं कि उनका बेबी प्लान वो कर पाएँ, दर्द वो सहने के लिए तैयार रहती है, या कभी-कभार दर्द बहुत ज़्यादा नहीं होता है, फर्टिलिटी का स्पेसिफिक प्रॉब्लम होता है। तो ऐसी स्थिति में यदि आप सेकंड ग्रुप में आती हैं, यानी कि आपको मेनली आपका फोकस प्रेगनेंसी पर है, तो डेफिनेटली आप सही वीडियो देख रही हैं। हमारी प्रायोरिटी ये रहती है कि जब भी हम कोई ट्रीटमेंट प्लान करें तो डेफिनेटली यदि किसी महिला को पेन है तो पेन से भी मुक्ति मिलनी चाहिए, बट साथ ही साथ यदि प्रेगनेंसी चाहिए तो प्रेगनेंसी के लिए भी हम ट्रीटमेंट दें। यदि आपको प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं तो कुछ जो मेडिसिन्स होती हैं जो पेन के लिए दी जाती हैं उनके कारण प्रेगनेंसी नहीं होती है, इसलिए हमें वो, वो दवाइयाँ अवॉइड करनी होती है। इसलिए यदि प्रेगनेंसी प्लान करनी है तो डेफिनेटली एक ही ऑप्शन हमारे पास बचता है, जो कि है दूरबीन का ऑपरेशन। दूरबीन का ऑपरेशन करके जितना भी एंडोमेट्रियोसिस आपके अंदर है उसको सारे को क्लीन करके निकाल दिया जाता है और साथ ही साथ दूरबीन से बच्चेदानी की जांच की जाती है, जिसको कि हिस्टेरोस्कोपी बोला जाता है, और पेट के अंदर दूरबीन से दोनों तरफ की नलियों की जांच की जाती है, जिसको कि क्रोमोपर्ट्यूबेशन कहा जाता है, जिससे कि नलियां खुली हैं या बंद हैं।
नलियों में कोई ब्लड क्लॉट्स तो नहीं जमा है, ओवरीज हेल्दी हैं या नहीं है, उनमें किसी प्रकार की कोई सिस्ट तो नहीं है। तो ये सारी चीज़ें दूरबीन से इवेल्युएट की जाती हैं और उनका ट्रीटमेंट किया जाता है। कई बार endometriosis mild to moderate level का होता है, यानी कि लेवल वन लेवल टू पे ही होता है, इसमें बहुत ज़्यादा अंदर डैमेज नहीं होता है। जितना भी जो अंदर बीमारी होती है वो रिवर्सिबल होती है, यानी कि इस स्टेज पर उसको सही किया जा सकता है, परमानेंट डैमेज नहीं हुआ होता है। तो ऐसी स्थिति में यदि सर्जरी हो जाती है तो प्रेगनेंसी होने के काफ़ी अच्छी उम्मीद होती है और नॉर्मली कंसीव कर जाते हैं। तो अंदर की बीमारी को दूरबीन से जब हटा दिया जाता है तो ट्यूब और ओवरी का रिलेशन मेंटेन किया जाता है और जो भी सिस्ट है या गांठ है उसको निकाल दिया जाता है। ट्यूब्स में जो भी ब्लड क्लॉट्स हैं उनको साफ कर दिया जाता है और बच्चेदानी की अंदरूनी जांच कर कर अंदर के लेयर की हेल्दीनेस पता कर ली जाती है और यदि कोई बीमारी दिखती है तो उसे ठीक कर दिया जाता है। तो ये तो एक तरीका है जिससे कि आपको फर्टिलिटी नेचुरल तरीके से मिल पाएगी, जो कि रिवर्सिबल बीमारी के अंदर पॉसिबल है। लेकिन यदि आपकी स्टेज थ्री या स्टेज फोर है, जहाँ की आपकी ट्यूब्स में बहुत ज़्यादा ब्लड क्लॉट भर गए और हाइड्रोसाल्पिंक्स बन गया है, जो कि दर्द का भी कारण है और वो पूरी तरीके से डैमेज हो गई है, फूल कर इस तरीके से गुब्बारा बन गई है, ओवरीज के अंदर बहुत बड़ी सिस्ट बन गई है और बार बार ओवरीज के अंदर सिस्ट बनने के कारण ओवरीज डैमेज हो गई है, एएमएच आपका बहुत कम आ गया और अंडे बनाने की कैपेसिटी ख़त्म हो गई है और यदि बच्चेदानी के अंदर भी काफ़ी बड़ी मात्रा में गांठ बन गई है तो ऐसी स्थिति में कई बार नॉर्मल प्रेगनेंसी होने में दिक्कत आती है, क्योंकि यदि ट्यूब्स के अंदर अगर हाइड्रोसाल्पिंक्स है तो उन ट्यूब्स को हमें निकालना ही पड़ता है, वो सही नहीं हो सकती, वो इरिवर्सिबली डैमेज हो चुकी होती हैं। दूसरा, यदि ओवरीज के अंदर अंडा बनाने की कैपेसिटी ख़त्म हो गई है तो उम्मीद भी काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाती है, लेकिन फिर भी उनका कुछ इलाज संभव है। आज के ज़माने में स्टेम सेल थेरेपी और पीआरपी थेरेपी भी नया जीवन बन के आई है, जिससे कि ओवरीज को रिजुविनेट किया जाता है और ओवरीज के अंदर अंडा बनाने की कैपेसिटी को वापस से डेवलप किया जाता है। बट यदि आपकी ट्यूब्स निकाल दी गई हैं तो डेफिनेटली आपको फिर आईवीएफ ही ऑप्ट करना पड़ेगा, इसके अलावा और कोई इलाज नहीं बचता है। तो इस तरीके से यदि आपकी बीमारी शुरुआती अवस्था की है तो जो दूरबीन के ऑपरेशन से जिसे ठीक किया जा सकता है, रिवर्सिबल बीमारी है तो आप नेचुरली कंसीव कर सकती हैं। यदि आपकी ट्यूब्स परमानेंटली डैमेज हो चुकी हैं, हाइड्रोसाल्पिंक्स बन गया और उनको निकालने की ज़रूरत पड़ गई है और ट्यूब्स निकालने के बाद आप आईवीएफ करवा सकती हैं। और यदि ओवरीज आपकी डैमेज हो गई है और ओवरीज से अंडा बनाने की कैपेसिटी खत्म हो गई है तो आप स्टेम सेल थेरेपी और पीआरपी थेरेपी ले सकती हैं। लेकिन ये भी परमानेंटली या ऐसे स्टेबलाइज ट्रीटमेंट नहीं है या ट्रायल पे है तो कुछ लोग करते हैं, कुछ लोग नहीं करते हैं, लेकिन इसके रिजल्ट काफ़ी प्रॉमिसिंग हैं। लेकिन यदि आपके शहर में या कहीं पर स्टेम सेल थेरेपी अवेलेबल नहीं है तो आप ओवम डोनर ले सकते हैं, यानी कि डोनेशन से आप अंडा ले सकते हैं, जिसमें कोई दूसरी महिला क्या अंडा लेकर आईवीएफ की टेक्निक के द्वारा आपको बच्चा दिया जा सकता है, लेकिन आपकी माँ बनने की इच्छा को पूर्ण किया जा सकता है। तो इस तरीके से आपको समझ में आ गया कि यदि एंडोमेट्रियोसिस है तो भी उम्मीद खत्म नहीं होती है, प्रेगनेंसी आपको हो सकती है, लेकिन मेडिसिन्स का रोल काफ़ी हद तक खत्म हो जाता है, केवल सर्जरी का रोल बचता है, क्योंकि मेडिसिन्स के कारण प्रेगनेंसी नहीं होती है। इसलिए सर्जरी के बाद ही आपको ये उत्तर मिल पाएगा कि आप नेचुरली कंसीव करेंगी या आपको आईवीएफ कराना पड़ेगा। जनरली आईवीएफ से प्रेगनेंसी हो जाती है। तो उम्मीद बनाए रखिए और बने रहिए हमारे साथ भी, और हमारे यूट्यूब चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, ताकि आपको आगे भी अच्छे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें और आप अपनी जानकारी बढ़ाते रहें। Thank you so much.